Hello dear student, welcome to your channel SWAMIVIVEKANANDATECHNOTUTORIAL and myself Dr. Rahul Kumar. So dear student, class 12 physics में लास्ट क्लासेस में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि Electric Potential, मतलब Electric Potential ग्रेडियंट और Electric Field का रिलेशंस को समझे थे। तो देखिए आज की क्लास जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस अभी जो हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, देखिएगा यदि लास्ट क्लासेस यदि आप लोगों ने Electric Field के बारे में किया होगा तो देखिएगा उसमें मैंने कोई स्फीयर के बारे में बात किया था कि स्फेरिकल सेल और सॉलिड स्फीयर, उसमें Electric Field क्या होगा, मतलब इनसाइड में क्या होगा, आउटसाइड में क्या होगा, surface पे क्या होगा, इस सब के बारे में जो होगा मैंने डिस्कशन किया था Electric Field के लिए। ध्यान से समझिए। सो, यदि कोई बच्चे जुड़े हुए हैं हमसे, डेली क्लासेस देख रहे हैं तो उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यदि कोई न्यू बच्चे हैं जो पहली बार सब्सक्राइब किए हैं या लास्ट वीडियो को नहीं देखें, आप जा सकते हैं मेरे चैनल पे और जाके यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हमेशा डेली नोटिफाई करने के लिए अपने आप को नोटिफिकेशन मिलते रहेगा, आपको अप टू डेट रहिएगा। और जो, जो कि है जाके प्लेलिस्ट पे जाके सर्च कीजिएगा, प्लेलिस्ट में बना हुआ है, सारी क्लासेस आपको अवेलेबल वहाँ से हो जाएगी। तो लास्ट क्लासेस को आप जो है वहाँ से देख लीजिए। हाँ, और एक चीज़ है, जो अभी जो क्लास है हम लोग का Electric Potential निकालने वाले हैं, कहाँ पर, स्फीयर के केस में। Electric Field में हम लोग ऑलरेडी निकाल रहे थे, Electric Field निकाले थे स्फीयर के लिए। तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है बिलो में, वहाँ पर भी लिंक दे दिया हूँ, तो वहाँ से भी आप जो है कि डायरेक्ट Electric Field देख सकते हैं वीडियो। तो आते हैं आज की क्लास में जहाँ पर हम लोग Electric Potential निकालेंगे, किसके लिए, स्फेरिकल सेल के लिए। तो सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं कि जैसे कि स्फीयर का बात करते हैं तो स्फीयर कैसे हो सकता है, या तो अंदर से खोखला होगा, बात समझिए, होलो स्फीयर होगा, होलो, या तो पूरा सॉलिड स्फीयर होगा। बात को समझ रहे हैं ना, जैसे कोई बॉल सिंपल जैसे होता है ना, कोई बॉल ले लिया, गेंद, फुटबॉल, उसका अंदर में क्या हो जाए, पूरा खाली है, है ना, पूरा खाली है, और अंदर में एक सेल बना हुआ, बाहर में सेल मतलब स्फेरिकल सेल, बात को समझिए। और एक क्या होता है, सॉलिड, एकदम सॉलिड, अंदर से भरा हुआ है ना। तो आप बात को समझिए कि दोनों में हम लोग का क्या अंतर है और दोनों में हम लोग Electric Potential को कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए Electric Potential due to a charge sphere, समझिए बात को। तो जब हम लोग बात करेंगे स्फीयर का तो दो तरह का, होलो होगा, सॉलिड होगा, क्लियर है, होलो होगा, सॉलिड होगा। अब देखिए होलो में दो तरह का, कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग, ध्यान से समझिए। होलो खोखला, खोखला तो कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग, उसी प्रकार सॉलिड में भी कंडक्टिंग होगा, नॉन कंडक्टिंग होगा, बात को समझिए। अब जो होलो का बात करते हैं डियर स्टूडेंट, सो होलो में जो चार्ज होगा, जो Electric Field होगा, चार्ज का जो बात करते हैं हम लोग, आप लोग समझिएगा, जो चार्ज होगा रिसाइड ऑन द surface, मतलब समझिए ये चार्ज का क्या होती है, surface पे रिसाइड करती है। देखिएगा ध्यान से समझिए, कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग, होलो और सॉलिड का कंडक्टिंग, यदि सॉलिड है, सॉलिड सॉलिड है, सॉलिड, और यदि कंडक्टिंग है, मतलब कंडक्टिंग नेचर का है, तो जैसे ही कंडक्टिंग का नेचर का रहेगा चार्ज surface पे आ जाएगा, सारा चार्ज surface पे आ जाएगा, सारा चार्ज surface पे आ जाएगा। तो मान के ये, ये यदि बात करेंगे कि ये और ये, ये तीनों यहाँ पर क्या होता है कि चार्ज, चार्ज जो होगा रिसाइड्स ऑन द surface, समझिएगा। बस सॉलिड का नॉन कंडक्टिंग में जो होता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, पूरा बॉडी में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है throughout the, throughout the body, whole body में, इसमें बस। लेकिन ये तीनों केस का यदि बात करेंगे, चार्ज्ड, होलो का कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग और सॉलिड स्फीयर का कंडक्टिंग में, तो तीनों में surface पे होता है। क्या होता है? Surface पे होगा। ध्यान से समझिएगा, surface पे होगा, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट बता रहा है, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब आते हैं, देखिए हम लोगों के पास देखिए एक कोई स्फेरिकल सेल है, ध्यान से समझिएगा, ये कोई स्फेरिकल सेल है। देख रहे हैं चार्ज जो है हम लोगों का कहाँ है, रिसाइड्स है बाहर में। देखिए चार्ज मान लेते हैं क्यू चार्ज है, तो सपोज that ये आउटसाइड पॉइंट हम लोगों ने पी पॉइंट लिया है जो कि सेंटर से आर डिस्टेंस पे है, इसका रेडियस है माना कि आर है। तो देखिएगा हम लोगों ने जो पढ़े थे लास्ट क्लासेस सब में, यदि आप लोगों को याद होगा थोड़ा बहुत, तो देखिएगा मैंने उस समय बताया था कि हम लोग Electric Field आउटसाइड पे निकालिए, surface पे निकालिए और इनसाइड निकालिए। तो होलो के केस में याद कीजिए Electric Field इनसाइड में क्या था, बताइए, सोचिए Electric Field क्या था? Electric Field जीरो था। क्यों जीरो था? क्योंकि गॉसेस थ्योरम आप लोगों ने पढ़ा था ना कि जब चार्ज कोई इनक्लोज्ड नहीं था, कोई चार्ज ही नहीं है भाई, इसका अंदर में कोई चार्ज ही नहीं है, तो चार्ज ही नहीं है तो Electric Field तो जीरो होना ही है। तो बस यदि भूल चुके हैं, यदि भूल गए हैं तो थोड़ा रिवाइज कीजिए, क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूँ कि पढ़ाई को तो अच्छे से करना होगा ना, तभी जाकर के कुछ होगा। तो चलिए आते हैं। तो देखिए यदि हम लोग सबसे पहले आउटसाइड का बात करते हैं, सपोज दैट ए आउटसाइड हम लोग ले लेता हूँ आउटसाइड पे, है ना। सो Electric Field क्या था, पहले Electric Field को जानिए क्योंकि रिलेशन तो वहीं से आएगी ना। सो Electric Field आउटसाइड पे बात करते हैं तो याद होगा आप लोगों को one by four pi epsilon naught Q by, याद कीजिए आर स्क्वायर, ये है ना Electric Field आउटसाइड के लिए Electric Field one by four pi epsilon naught Q by R square, ठीक है, क्लियर हो गया ना। देखिए अभी हम लोग लास्ट क्लासेस में जो पढ़े थे डियर स्टूडेंट, जो Electric Field का और पोटेंशियल का ये रिलेशन यदि नहीं देखे हैं तो देखिए लास्ट वीडियो को पहले, ठीक है, लास्ट वीडियो को पहले देखिए, E is equal to minus D V by D R, ठीक है। अब देखिए यदि हम लोगों को पोटेंशियल निकालना है पी पॉइंट पे, ध्यान से समझिएगा, तो एक चीज़ का कॉन्सेप्ट यहाँ पर बहुत अच्छा है, क्या, इन्फिनिटी पे पोटेंशियल जीरो होती है, इन्फिनिटी पे पोटेंशियल जीरो होती है। तो हम लोग मान के चलते हैं कि इन्फिनिटी से पी आ रहे हैं, मान के चल रहे हैं इन्फिनिटी से आ रहे हैं। सो इन्फिनिटी में मैंने क्या कहा कि पोटेंशियल जीरो होता है।
इन्फिनिटी में पोटेंशियल जीरो होगी, याद कर लीजिए इसको। और E is equal to minus d V by d R, ठीक है। हम लोगों को क्या निकालना है, पोटेंशियल निकालना। आते हैं ये वाला इक्वेशन में, तो यहाँ से देखिए हम लोग डी वी निकालिए, क्या निकालिए, so d V is equal to, ध्यान से समझिएगा, माइनस ई डी आर। इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। इसको इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, इसको टू मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए इस चीज़ में Electric Field यहाँ से हम लोग पुट कर दीजिए, Electric Field का जो वैल्यू है, है पुट कर देते हैं यहाँ पर हम लोग। So d V is equal to minus क्या है, one by four pi epsilon naught Q by R square और ये डी आर। बोलिए इसमें कोई डाउट है क्या? इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो सिंपल हम लोगों ने देख रहा है ई का वैल्यू और ई का जो रिलेशन हम लोगों का आया था और भी इन्फिनिटी जीरो होती है, डी भी यहाँ से हम लोग देखिए निकाल दिए, ई का वैल्यू को पुट कर दिए, क्लियर है। अब बात करते हैं कि यहाँ पर तो स्मॉल का बात कर रहे हैं ना हम लोग को, अब बात करें इन्फिनिटी से पी, तो इन्फिनिटी से पी का मतलब क्या, इंटीग्रेशन कर देंगे। तो हम लोगों ने देखा इसको इंटीग्रेट, ये जो इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर इसको थर्ड मान लेता हूँ, ठीक है। इसको इंटीग्रेट करते हैं हम लोग, क्या करते हैं, इंटीग्रेट कर देते हैं डी को। तो इन्फिनिटी में क्या होगा, जीरो होगा, और पी पे आ रहे हैं तो पी पे मान लेते हैं भी होगा, तो इसका लिमिट क्या हो जाएगा, जीरो से लेकर के भी होगा। बात समझ में आई? इन्फिनिटी पे जीरो है और पी पॉइंट में भी मान लेते हैं, माइनस देखिए ई डी आर, तो यहाँ पर जो डी आर का डिस्टेंस है इन्फिनिटी से लेकर आर तक जा रहे हैं, इन्फिनिटी से लेकर कहाँ तक जा रहे हैं, आर तक जा रहे हैं। अब आइए यहाँ पर ई का वैल्यू को पुट कर देते हैं। ई का वैल्यू को देखिए क्या, one by four pi epsilon naught Q by R square, ध्यान से समझिए क्या है, देखिए ध्यान से क्या है, one by four pi epsilon naught Q by R square और ये डी आर है ना। अब देखिए जो जो बाहर हम लोग को करना है बाहर कर देते हैं, one by Q by four pi epsilon बाहर हो जाएगी, Q by four pi epsilon naught minus है, ठीक है। अब देखिए वन बाई आर स्क्वायर आ गया, क्या आ गया, one by R square D R. ये सब का आप लोगों को इंटीग्रेशन देखिए होगा, आप लोगों को पता होगा, नहीं तो जाइए मेरा मैथमेटिकल टूल्स करके है और इसमें जाइएगा प्ले लिस्ट में, वहाँ पर इंटीग्रेशन का बेसिक मैंने बताया हुआ है, ये सब फॉर्मूला बताया था मैंने, याद कर लीजिएगा ये सब, ठीक है। X n d x is equal to x of n plus one by n plus one, याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर वन बाई आर स्क्वायर है, है ना, तो one by one by R square को हम लोग क्या लिख सकते हैं, आर माइनस टू, बोलिए लिख सकते हैं, ऊपर चल जाएगी तो, तो पुट कर दीजिए यहाँ पर। ये सब छोटा छोटा चीज़ आप लोग अब याद कर लीजिए, फॉर्मूला डायरेक्ट डायरेक्ट याद कर लीजिए, उतना ये सब सोचने का जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट याद कीजिए ये सब, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस वन बाई आर हो जाएगी, इसको कीजिएगा सॉल्व, देखिए ये क्या हो जाएगा, ये माइनस वन बाई आर हो जाएगी, ठीक है। और लिमिट क्या है, इन्फिनिटी से लेकर के आर, इन्फिनिटी से आर, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। अब ये जीरो से भी, तो यहाँ तो भी ही हो जाएगी, तो भी इज इक्वल टू, ध्यान से समझिएगा, माइनस क्यू बाई ये क्या है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, है ना। और माइनस को बाहर कर दें तो प्लस हो जाएगी। अब देखिए ये क्या है, infinity one by infinity zero होती है, वन बाई आर आर होती है, ठीक है। तो ये सिंपल क्या हो जाएगा, इसको हम लोग वन बाई आर, मतलब इसको ऐसे लिख लीजिए अच्छे से, one by four pi epsilon naught Q by R. तो ये तो वही पोटेंशियल आ गया जो हम लोग एक पॉइंट चार्ज के लिए निकाले थे, याद है, ठीक है। तो देखिए Electric Field हम लोगों ने एक पी पॉइंट आउटसाइड में कितना निकल गया, देख सकते हैं one by four pi epsilon naught Q by R, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या होगा इसका surface पे, तो surface पे तो कुछ है ही नहीं, अब surface में तो R is equal to R हो जाएगी और क्या होगी, ठीक है। तो हम लोग surface पे कर देते हैं, ये बी पॉइंट हम लोग मान लेते हैं, इसको बी हो गया, तो एट surface पे, एट surface पे तो कुछ नहीं, R is equal to R खाली कर दीजिए, बस हो गया, R is equal to R, तो V is equal to one by four pi epsilon naught Q by R, ये हो गया surface के लिए, है ना। अब ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कहाँ पर, अब इनसाइड में देखिएगा ध्यान से, इनसाइड के लिए, इनसाइड में एट इनसाइड पे, तो इनसाइड पे आप ध्यान से देखिए, हम लोग जो इन्फिनिटी से जब आ रहे हैं तो देखिए surface पे, surface पे कितना है, इतना आया है, है ना। Surface पे देखिए हम लोग इतना आया हुआ है। हम लोग मान के चलते हैं कि कहीं पर एक पॉइंट हम लोगों ने ले लिया है, पी पॉइंट, ये देखिए कहीं पर हम लोगों ने एक पी पॉइंट ले लिया हूँ, क्या है, एक पी पॉइंट हम लोगों ने कहीं पर ले लिया हूँ। भैया बात को समझिए, तो फिर हम लोग यहाँ पर समझेंगे, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि हम लोग का पी पॉइंट और देखिए पी पॉइंट का बात कर रहे हैं, देखिए पी पॉइंट मतलब इनसाइड अंदर का बात कर रहे हैं, तो कहाँ से लाएँगे हम लोग, बाहर से, अब इन्फिनिटी से नहीं लाएँगे क्योंकि डिसकंटिन्यूअस फंक्शन हो जाएगी। एक्चुअली मैथमेटिक्स का स्टूडेंट को पता होगा कंटिन्यूस डिसकंटिन्यूस, यहाँ पर डिफरेंशिएशन का बात हो रही है तो डिफरेंशिएशन के लिए कंटिन्यूटी चाहिए फंक्शन में। आ, JEE, JEE के लिए देखिए नीट वाले स्टूडेंट जो बायो के स्टूडेंट है थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ऐसा कुछ खास नहीं है। यहाँ पर समझिए इन्फिनिटी से ला रहे हैं, वैल्यू में वेरिएशंस हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर जाने के बाद कुछ अलग वैल्यू है, तो फंक्शंस क्या हो रहा है, Electric Field जो फंक्शन है, Electric Field है जो फंक्शन, जो यहाँ पर क्या होगा वेरिएशन हो रहा है। तो इसीलिए हम लोग बाहर इन्फिनिटी से नहीं लाएँगे, हम लोग मान के चलेंगे कि surface में ही है कहीं पर थोड़ा सा, यहीं से चार्ज को मूव करा रहे हैं पी पॉइंट में, अंदर में, यहीं से अंदर में, बाहर से इन्फिनिटी से नहीं ला रहे हैं हम लोग, कहीं यहीं से ला रहे हैं, बस बात को समझिए, यहीं पर ला रहे हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं कि आपका क्या है, ये पी पॉइंट है और ये वाला आपका surface है, मान लेते हैं सर, मान वो surface ही है, मतलब थोड़ा सा अंदर में यदि बात कर दें, कहाँ पर बात कर देंगे, थोड़ा सा अंदर, थोड़ा सा अंदर, तो कहीं भी थोड़ा सा भी यदि अंदर कर देंगे तो Electric Field क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बात को समझिए, यहाँ पर कॉन्सेप्ट को समझिए, हम लोग surface नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन बोल रहा हूँ एकदम थोड़ा सा अंदर में, तो वहाँ पर Electric Field जीरो होगी। तो हम जानते हैं क्या कि E is equal to minus D V by D R, clear है। फिर so D V is equal to, ऐसा भी लिख सकते हैं, इसको इंटीग्रेशन डायरेक्ट कर देते हैं, ई डॉट डी आर, तो Electric Field ही तो जीरो है, Electric Field जीरो है कि नहीं। अब यहाँ पर जो ये, इस, ये जो है इसका लिमिट कहाँ से कहाँ जा रही है, मतलब पी पॉइंट, देखिए इसका लिमिट कहाँ से जा रही है, पी, पी से एस, मतलब समझ में आ रहा है ना, पी से एस, ठीक है, पी पॉइंट एस पॉइंट, ठीक है ना, मतलब एक पी पॉइंट है और एक कहीं पर एक दूसरा पॉइंट होगा, ठीक है। तो वहाँ का पोटेंशियल तो वीपी और मान लीजिए surface मान लेते हैं उसको, और इधर तो जीरो होगी, तो यहाँ पर जो वीपी आएगी वो किसके बराबर आएगी, देखिए ध्यान से, surface के बराबर आएगी। हम लोग जानते हैं कि इनसाइड में Electric Field क्या होती है, जीरो होती है। इस चीज़ को समझ में सबको आ रहा है, Electric Field जीरो होती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, VP is equal to V S, ध्यान से समझिए, VP is equal to V S, clear है यहाँ पर, है ना। लेकिन हम लोग surface इसको नहीं मान रहे हैं, हम लोग मान रहे हैं कि कहीं पर ये पॉइंट है, कहीं पर surface से थोड़ा सा अंदर, तो मान लेते हैं उसका डिस्टेंस भी आपका आर है, क्या है, आर है, मान लेते हैं उसका डिस्टेंस आर है, आर है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर वीपी के लिए one by four pi V S है, क्या है, VP is equal to V S. तो हम लोग देख रहे हैं क्या कि इनसाइड में पोटेंशियल सेम होगी, जैसे surface में जितना पोटेंशियल होता है, मतलब surface का पोटेंशियल और इनसाइड में जो Electric Potential होगी वो सेम होगी, लेकिन Electric Field जीरो था, Electric Field क्या था, जीरो था, लेकिन Electric Potential जीरो इनसाइड नहीं होगी, वह surface पे जितना होगा उतना ही होगा। तो देखिए इसका हम लोग यदि ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो समझिए बात को, ठीक है। वोल्टेज वर्सेस जो है आ, हम लोग ड्रॉ करते हैं डिस्टेंस का ग्राफ, समझिएगा, यहाँ पर ड्रॉ करते हैं, ठीक है, ग्राफ को समझिएगा। ये हम लोगों का पोटेंशियल, पोटेंशियल है, ये हम लोग का डिस्टेंस है, ठीक है। तो मान के चलते हैं कि ये जीरो से लेके ये surface तक का रेडियस आर है। हम्म, तो हम लोगों ने क्या देखा आउटसाइड में, देखिए क्या देखे हम लोग, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। आउटसाइड में हम लोगों का क्या है, आउटसाइड में भी proportional to one by R, समझ रहे हैं बात को, है ना। अब देखिए इनसाइड में क्या हो रहा है कि हम लोगों का देखिए भी इनसाइड, इनसाइड में हम लोगों का ध्यान, ध्यान से समझिए क्या हो रहा है। इनसाइड में हम लोगों का जीरो नहीं, Electric Field के केस में जीरो था, समझिए। देखिए ग्राफ में हम लोग ऐसे करके शुरू किए थे Electric Field में, लेकिन यहाँ पर जीरो नहीं हो रहा है। यहाँ पर Electric Field हम लोगों का यहाँ पर भी उतना ही है जितना हम लोगों का आर रेडियस में है, ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पर हम लोग का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या हो जाएगा, one point four pi epsilon naught Q by R, ठीक है। अब उसके बाद जब हम लोग रेडियस आर से बाहर जा रहे हैं तब आप लोगों का देखिएगा ये भी प्रोपोर्शनल टू वन बाय आर होगी। ध्यान से समझिए ना, समझ गए होंगे जहाँ तक हमको लग रहा है, कोई डाउट नहीं है। मतलब यहाँ पर यदि हम लोग अंदर में भी कहीं जाते हैं तो भी हम लोग का देखिए ये बराबर होगी। फिर ये चीज़ जो है कि जब बाहर में जाएंगे तो हम लोगों का देखिए ध्यान से proportional to one by R, है ना। तो ये इस चीज़ में कोई डाउट नहीं होगा। ये हम लोगों का सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि Electric Field क्या है, नहीं सॉरी Electric Potential क्या है, आपका इनसाइड में, आपका आउटसाइड में, आपका surface पे, जैसा कि हम लोग शुरू से डिस्कशन करते आ रहे हैं। तो ये जो क्लास है हम लोग का समझ में आया, spherical shell के लिए निकाला। तो हम लोगों ने क्या देखा, कंड देखिए ये जो Electric Field का जो ये पोटेंशियल का जो कॉन्सेप्ट है, Electric Potential का, ये hollow sphere कंडक्टिंग हो नॉन कंडक्टिंग हो, ठीक है, सेम कॉन्सेप्ट है। और सॉलिड स्फीयर यदि कंडक्टिंग है, सॉलिड स्फीयर, ये समझिए बात को, सॉलिड स्फीयर यदि कंडक्टिंग है तो यही चीज होगा, क्योंकि कंडक्टिंग में चार्ज बाहर में रिसाइड होती है। हम लोग नेक्स्ट में जो पढ़ेंगे सॉलिड स्फीयर नॉन कंडक्टिंग के लिए, जिसमें चार्ज पूरी तरह से अंदर में डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगी, तब हम लोग अलग कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। लेकिन अभी तीनों के लिए कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग और सॉलिड का कंडक्टिंग ये ही रहेगा, कोई चेंज नहीं है। तो अच्छे से समझ जाइए इसको। तो ओके बच्चों, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये क्लास पूरी तरह से समझ में आ गई होगी। और मैं बार-बार कह रहा हूँ कि थोड़ा नोट्स वोट्स बनाइए, ठीक है, नोट्स बनाइए, अच्छे से मन से पढ़िए। So okay, bye all of you, take care.